Hi everyone, this is Anam, welcome to PhD jobs and admission. So आज का हमारा वीडियो एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है because इस वीडियो में मैंने महात्मा गांधी Central University जो कि बिहार में लोकेटेड है, सो इस यूनिवर्सिटी ने अपने PhD programme के लिए कुछ नोटिफिकेशन जारी करा है। सो उस नोटिफिकेशन को मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ इस वीडियो में, और उस नोटिफिकेशन में जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है वो सारी चीज़ें मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। जैसे कि Mahatma Gandhi Central University PhD program conduct करवाता है और PhD programme में स्टूडेंट्स को एडमिशन के लिए एंट्रेंस टेस्ट देना होता है। सो मैं आपको बता दूं, इस यूनिवर्सिटी ने अपने PhD entrance test के रिलेटेड कुछ नोटिफिकेशन जारी करा है, जैसे इस यूनिवर्सिटी का एग्जाम कब कंडक्ट करवाया जाएगा, वेन्यू कहाँ होगा, कौन सी डेट पर होगा, टाइम क्या होने वाला है। तो ये सारी चीज़ें इन्होंने नोटिफिकेशन में जारी करा है। तो हम इस वीडियो में उन सारे चीज़ों को डिटेल में एक बार देख लेंगे। तो मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि मैं अपने चैनल पर डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी से रिलेटेड वीडियो अपलोड करते रहती हूँ। सो मेक श्योर कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि सारे वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख रहे हो, this is the official page of your Mahatma Gandhi Central University जो कि बिहार में लोकेटेड है। और इस पेज की जो ऑफिशियल लिंक है ये मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपके लिए प्रोवाइड कर रखी है, आप डायरेक्टली वहां से भी जाकर इस पेज को एक्सेस कर सकते हो। अब इसी पेज पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है एंड then यहाँ पर आपको दिख रहा है admission date, time and venue and important instruction with respect to entrance exam for admission into PhD program. So इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। वहां पर क्लिक करने के बाद आपकी स्क्रीन पर कुछ इस टाइप का PDF open हो जाएगा। सो इस PDF की जो लिंक है ये भी मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी है। सो आप डायरेक्टली उसी लिंक से इस PDF को एक्सेस कर सकते हो, जिससे कि आपका टाइम बच जाता है। तो चलिए हम PDF को डिटेल में देखते हैं इन्होंने क्या बताया है इस PDF में। तो यहाँ पर आप देखिए डेट, टाइम एंड वेन्यू। यहाँ पर इन्होंने आपका जो PhD examination होने वाला है उसके लिए डेट, टाइम एंड वेन्यू बताया है। अब देखते हैं हम यहाँ पर उन्होंने क्या बताया है। सो याद रखिएगा डेट यहाँ पर उन्होंने बताया है आपका जो PhD का एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करवा रहे हैं इस यूनिवर्सिटी वाले, जो कि सेशन है आपका 2021 एंड 2022। सो इस सेशन का आपका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा 13 मार्च 2022। सो याद रखना है आपकी एग्जाम की डेट होगी 13 मार्च 2022, जो कि संडे को कंडक्ट करवाया जाएगा। अब इसी पेज पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पर उन्होंने बताया आपका जो एंट्रेंस टेस्ट होगा ये 3 शिफ्ट्स में कंडक्ट करवाया जाएगा। सो फर्स्ट शिफ्ट में इन सारे सब्जेक्ट का इस यूनिवर्सिटी ने फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम रखा है, entrance exam. So first shift में याद रखिएगा botany, education, Hindi, mass communication, physics and political science. So इन सारे सब्जेक्ट वाले स्टूडेंट्स का फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम होगा और टाइमिंग आपको याद रखना है 9 AM to 11 AM 13 मार्च जो कि संडे को कंडक्ट करवाया जाएगा। इसी तरीके से सेकेंड शिफ्ट वालों का टाइमिंग क्या होने वाला है, 12 noon to 2 PM, यानी दोपहर 12 से 2 बजे के बीच में आपका एग्जाम होगा संडे के दिन ही। अब इस शिफ्ट में biotechnology, computer science, English, Gandhian and peace studies, management science and mathematics. So इन सारे सब्जेक्ट्स वाले स्टूडेंट्स का सेकेंड शिफ्ट में एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। अब थर्ड शिफ्ट में हम देखते हैं, थर्ड शिफ्ट वालों का एग्जाम होगा 3 PM to 5 PM, यानी इनका 3 से 5 बजे के बीच में कंडक्ट करवाया जाएगा। अगेन संडे को याद रखिएगा, आपकी डेट सेम ही है 13 मार्च 2022। और थर्ड शिफ्ट में जिन स्टूडेंट्स का कंडक्ट करवाया जाएगा एग्जाम, उनका सब्जेक्ट होगा chemistry, commerce, Sanskrit, psychology and zoology. So ये इन सारे सब्जेक्ट वाले स्टूडेंट का थर्ड शिफ्ट में एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। अब यहाँ पर उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट नोटिस आपके लिए बता रखी है। तो उन्होंने बताया है ड्यू टू एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन, कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन की वजह से इस यूनिवर्सिटी ने economics, library and information science and social work, इन सारे जो सब्जेक्ट में PhD conduct करवाने वाले थे ये अभी नहीं करवा रहे हैं। और जब भी इन सब्जेक्ट के कुछ रिलेटेड इंफॉर्मेशन आती है ये यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर आपको बता देंगे। सो don't worry, जब भी इन सारे सब्जेक्ट्स रिलेटेड ये यूनिवर्सिटी को कुछ आपको इन्फॉर्मेशन, कुछ नोटिस अपडेट करती है तो मैं आपको वीडियो के थ्रू बता दूंगी। और सेकेंड पॉइंट में इन्होंने बताया है कि अगर कोई स्टूडेंट्स रिक्वेस्ट करता है कि उनका डेट एंड शिफ्ट चेंज करें एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए, तो उनकी रिक्वेस्ट को ये एक्सेप्ट नहीं करने वाले हैं। Then second हम देखते हैं कि जो आपका PhD programme का एंट्रेंस टेस्ट होगा ये डिफरेंट डिफरेंट सेंटर्स पर होगा और डिफरेंट डिफरेंट कंट्री में। यहाँ पर उन्होंने बता रखा है जैसे मोतिहारी बिहार, पटना बिहार, उसका प्रॉपर एड्रेस भी उन्होंने बता रखा है। न्यू दिल्ली में होने वाला है, कोलकाता, फिर वाराणसी, लखनऊ एंड आसाम। सो इन सारे सेंटर्स पर आपका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा और उसका यहाँ पर प्रॉपर इन्होंने एड्रेस भी आपको बता रखा है। अब यहाँ पर उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट नोटिस आपके लिए बता रखी है। यहाँ पर उन्होंने बताया है कि पूर्णिया बिहार, गोरखपुर उत्तर प्रदेश एंड बीरगंज जो कि नेपाल में है। सो इन सारे सिटीज में स्टूडेंट कम होने की वजह से, 50 से कम होने की वजह से इन्होंने ये सेंटर्स को कैंसिल करवा दिए हैं और जो आपने सेकेंड चॉइस चूज करा था सेंटर्स के लिए वो उन्होंने आपको प्रोवाइड कर रखे हैं। अब अगेन इन्होंने बोला है कि ये भी रिक्वेस्ट को, मतलब कोई स्टूडेंट कहते हैं कि हमें ये वाली सिटी चाहिए, यहाँ पर हमारे लिए इजी होता है एंट्रेंस टेस्ट देने के लिए, अगर कोई स्टूडेंट्स ऐसे रिक्वेस्ट डालते हैं तो आपकी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट नहीं करी जाएगी। उसी तरीके से यहाँ पर इस वेबसाइट पर आपके एडमिट कार्ड आपको शो हो जाएंगे, जो कि 25 फेब से ही शो हो रहे थे आपको एडमिट कार्ड। सो आपको एक बार एडमिट कार्ड को डाउनलोड करना है और उस पर जो भी इंस्ट्रक्शंस आपको बताए रखेंगे वो आपका अच्छी तरीके से रीड कर लेना है। उसी तरीके से आपको पेज नंबर 4 पर आना है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पॉइंट नंबर 8 में आपको देखना है। सो जैसे कि आपके PhD के लिए जो एंट्रेंस टेस्ट ये कंडक्ट करवाने वाले हैं उसमें आपका जो पेपर है ये 2 सेक्शंस में डिवाइडेड होगा और आपको पेपर में टोटल 100 ऑब्जेक्टिव टाइप के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ऑब्जेक्टिव यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन MCQs आपको पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर आपका 2 सेक्शंस में एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। सेक्शन ए आपका Research Methodology पर बेस्ड होगा, सेक्शन बी आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक यानी जिसमें आप PhD कर रहे हो। तो सेक्शन 1 Research Methodology के आपको टोटल 50 क्वेश्चंस होंगे, यानी 1 to 50 total 50 questions होंगे। उसी तरीके से सब्जेक्ट स्पेसिफिक में भी 50 होंगे, यानी 51 to 100 आपके सब्जेक्ट स्पेसिफिक के क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे। सो उसी तरीके से ऑल क्वेश्चंस आपके लिए कंपलसरी है, हर एक क्वेश्चंस को आपको अटेंड करना है और हर एक क्वेश्चन के लिए 1 मार्क है और याद रखिएगा नेगेटिव मार्किंग नहीं है। जैसे कि हमने देखा आपका दो पार्ट्स में आपका पेपर कंडक्ट करवाया जाता है PhD entrance test, जिसमें आपका जो पार्ट 1 होता है यानी आपका जो सेक्शन ए होता है ये Research Methodology पर बेस्ड होता है, जिसमें आपके टोटल 50 क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं। सो याद रखिएगा आपकी प्रिपरेशंस के लिए हमने Research Methodology का कंप्लीट कोर्स लॉन्च करा है, जिसमें हम आपको notes, mock test and 1000 plus practice MCQs हम आपको PDF provide करेंगे। सो मैं आपको बता दूं, हमारे इस Research Methodology के कोर्स को हमने हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पर डिजाइन करा है और जो एक्चुअल PhD entrance examination में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सारे क्वेश्चंस मैंने हमारे इस Research Methodology के कंटेंट में कवर कर रखा है। अब यहाँ पर हमने जो आपको नोट्स प्रोवाइड कर रखे हैं इसमें हमने जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो एग्जाम में जनरली पूछे जाते हैं उन सारे पॉइंट्स को हाईलाइट कर कर आपको बताया है। मॉक टेस्ट से क्या होता है, आपकी प्रैक्टिस होती रहती है, आपको पता लगता है कि आपको और कौन से टॉपिक पर और फोकस करना है, किस टॉपिक को आपको और ज्यादा टाइम स्पेंड करना है, ये सारी चीज आपको मॉक टेस्ट के थ्रू पता चलती है। और 1000 प्लस प्रैक्टिस MCQs PDF में हमने Research Methodology के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर कर रखे हैं और कई स्टूडेंट्स का हमें ये भी फीडबैक आता है कि हमारे इसी मटेरियल से उनको उनके रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट में PhD का जो एंट्रेंस टेस्ट होता है उसमें डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछे गए थे।
सो याद रखिएगा, मैं आपको गारंटी देती हूँ, अगर आप हमारे ये Research Methodology का कंटेंट फॉलो करते हो तो आप इजीली अपने PhD entrance test को क्रैक कर पाते हो। और कई स्टूडेंट्स का, मैं आपको फिर से रिपीट कर रही हूँ, कई स्टूडेंट्स का हमें फीडबैक भी आया है कि उनको उनके PhD entrance examination में हमारे इसी कंटेंट से डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछे गए थे। सो याद रखिएगा, आपके पास बहुत कम टाइम है, आप इस 3 to 4 days में ही Research Methodology की पूरी प्रिपरेशन कर सकते हैं, ये मैं आपको गारंटी देती हूँ। कई स्टूडेंट्स ने हमारे Research Methodology के कंटेंट को 2 to 3 days पहले परचेस कर कर उसको स्टडी करा है, उस पर फोकस करा है हमारे मटेरियल पर, और उसी के हेल्प से उन्होंने अपने PhD entrance test को क्रैक कर पाया था। तो याद रखिएगा, हमारे इस कोर्स को परचेस करने के लिए दिए गए स्क्रीन पर आपको जो नंबर नजर आ रहा है, इस पर हमें व्हाट्सएप के थ्रू आपको कांटेक्ट करना है। नॉर्मल कॉल इस नंबर पर नहीं लगेगा, आपको व्हाट्सएप के थ्रू ही हमें कांटेक्ट करना है। So hurry up and grab this opportunity and thank you for watching this video.